स्वागत है आप सबका ICC women's T twenty world cup 2024 के मैच नंबर 13 के अंदर। ये मुकाबला है बांग्लादेश वुमेन बनाम वेस्ट इंडीज वुमेन के बीच में, जो खेला जाएगा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। ग्रुप बी का बहुत ही क्रूशियल मैच है, क्योंकि आपको ग्रुप बी के अंदर इंग्लैंड वुमेन की टीम दिखती है, जो आप मान सकते हो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई हो जाएगी। पर दूसरी टीम कौन सी होगी? वहां पर तीन टीम्स लड़ाई कर रही है और दो टीम्स तो आपको इस मैच में दिख ही रही है, बांग्लादेश, वेस्ट इंडीज और तीसरी टीम है साउथ अफ्रीका वुमेन। तो देखते हैं कौन सी टीम इंग्लैंड के साथ सेमीफाइनल के अंदर जाती है, देखने लायक होगा। It's a crucial game, जो ये मैच हारता है उसके लिए लगभग ये टूर्नामेंट खत्म सा हो जाएगा। It's a like a virtual quarter final. तो देखते हैं इस गेम में होता क्या है। तो इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, बहुत से पॉइंट्स है, जैसे कि स्पिन को कौन कैसा खेलता है। आपको पता है शारजाह में मैच हो रहा है और दोनों टीम्स के पास अच्छे खासे स्पिनर्स है। अगर आप बांग्लादेश में देखते हो सेम ऐसी कंडीशंस होती है, वेस्ट इंडीज में भी भाई साहब ऐसी कंडीशंस होती है लगभग, जहां पर स्पिनर्स प्ले के अंदर आते हैं। तो दोनों टीम्स को ऐसी कंडीशंस की आदत है और कौन स्पिन को कैसा खेलता है इसके बारे में बात करूंगा। यहाँ पे बैटर्स की एवरेज है, बेस्ट प्लेयर्स वर्सेस स्पिन, इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। फिर कुछ ग्राफिक्स है जो आपको हेल्प करेंगे चीज़ों को समझने के अंदर। अभी तक इस women's T twenty world cup Sharjah में तीन पिचेस का इस्तेमाल हुआ है, पिच नंबर तीन, चार, पाँच। तो इनके बारे में डिटेल से बात करूंगा, कौन से पिच का इस मैच में इस्तेमाल हो सकता है। और दोनों टीम्स के स्टैट्स है, head to head numbers, venue numbers, player का फॉर्म, और यार टीम्स आपस में बहुत क्रिकेट खेलती है, बहुत लंबी डेटा है, वो भी हम डिस्कस करेंगे थोड़ी देर के अंदर, तो मजा आएगा, इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाली है। स्टार्ट करते हैं with the best players versus spin in T twenty I. तो स्टेफनी टेलर अगेंस्ट स्पिन इकतीस की औसत है और 104 का स्ट्राइक रेट है, बहुत बेहतर स्पिन खेलती है। डॉटिन अट्ठाईस के एवरेज, इनकी औसत पे ध्यान दीजिए, बहुत ही प्यारी है। और जो स्ट्राइक रेट है ना सबसे बेस्ट इस टीम में 118 का। हैली मैथ्यूज 22 की औसत अगेंस्ट स्पिन 106 का स्ट्राइक रेट है। कैम्बेल 16 की एवरेज 87 का स्ट्राइक रेट है। चेडन नेशन का 13 की एवरेज 78 का strike rate against spin. Henry की 13 की एवरेज है एंड 78 का स्ट्राइक रेट है वर्सेस स्पिन। यहाँ से जो कप्तान है निगर सुल्ताना, ये सीना तान के चलती है इस टीम के लिए, क्योंकि captain leading from the front. Against spin सबसे बेस्ट एवरेज है 25 की, स्ट्राइक रेट 88 का है, जो आप uh, समझ भी सकते हैं क्यों है, क्योंकि इस टीम में कोई ऐसा खास हिटर नहीं है कि जो इसका साथ दे सके, इसी को आराम से टुक टुक करके गेम चलाना पड़ता है। मुर्शिदा खातून 19 के एवरेज 83 का स्ट्राइक रेट, शौर्ना अख्तर 18 की एवरेज 85 का स्ट्राइक रेट है, मोस्तरी का 13 की एवरेज 82 का स्ट्राइक रेट है, रितु मोनी की 10 की average 79 strike rate, Fahima Khatun 9, but strike rate इसकी सबसे बेहतर 102 की। दिलारा अख्तर मात्र 5 की एवरेज वर्सेस स्पिन, जो आपको इस गेम में ओपन करती हुई दिखेगी। पिछले गेम में भी बांग्लादेश के लिए उन्होंने किया था ओपन।
और आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं यार, फ़ायदा क्या है यहाँ पर होता क्या है कि ये सात बजे टॉस होता है, कुछ कप्तान ने टॉस पे बोल दिया, वो मैं आपको इंपॉर्टेंट न्यूज़ बता दूंगा कि यार क्या उन्होंने एक ऐसे कुछ पॉइंट्स बताए जो इंपॉर्टेंट अपने लिए जानना। उसके बाद सात दस को पिच रिपोर्ट आती है शाम को, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ज्वाइन कर सकते हो। या फिर अगर आप सारे मैचेस एकदम पूरा देखते हो, टॉस वगैरह पूरा देखते हो, तो फिर कोई मतलब नहीं है ज्वाइन करने का। आगे चलते हैं, तो पिच रिपोर्ट है, शारजाह में मैच है जहाँ पर आठ अक्टूबर को मैच हुआ ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड वीमेन का। और क्या मैच था उसमें, ऑस्ट्रेलिया की टीम आती है, हाईएस्ट टोटल इस वेन्यू के ऊपर इन्होंने बनाया 149 का, वरना इससे पहले इस टूर्नामेंट में छः मैचेस हो चुके हैं पूरे और एक भी बार यहाँ पे 125 प्लस नहीं बना था। लास्ट गेम में बना, लास्ट दो मैचेस में अच्छे स्कोर बने क्योंकि जो पिच है ना, पिच नंबर चार, उस पर ग्रास है और थोड़ी सी बेहतर ट्रैक है। तो अब देखो हुआ क्या था, 148 बना आठ विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम 88 पे रुक गई, ये न्यूजीलैंड का हाल था। इससे पहले 124 बना छः विकेट के नुकसान पे और चेसिंग टीम इसको चेस कर गई थी 19.2 ओवर्स में। ये I think match था बांग्लादेश का और इंग्लैंड का, जितना मुझे याद आ रहा है। 118 बना सात विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम 97, 93 बना, चेस हो गया 14.2 ओवर्स में, 116 बना और सामने वाली टीम 85 बना पाई थी। ये मेरे हिसाब से मैच था श्रीलंका और पाकिस्तान का, जिसमें श्रीलंका चेस नहीं कर पाई थी। 119 बना, ये बनाया था बांग्लादेश ने और स्कॉटलैंड 103 पे रुक गई थी। तो बांग्लादेश इस वेन्यू के ऊपर दो मैचेस खेल चुकी है, एक इन्होंने खेला था अगेंस्ट इंग्लैंड जहाँ पर कुछ क्लोज मैच जाके आ रहे और स्कॉटलैंड से यहाँ पे जीते थे, दो में से एक जीते। वेस्ट इंडीज इस वेन्यू के ऊपर पहली बार खेलेगी, it will be historical game for them. Batting first, चार मैचेस जीतेंगे out of last six games. Toss जीतो पहले बल्लेबाजी करो, सिंपल सा फॉर्मूला है। और जो लास्ट मैच था ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का, ग्यारह विकेट पे सात wicket spin, overall wicket column यही कहता है स्पिन टू विन फॉर्मूला है। अभी तक छह मैचेस इस टूर्नामेंट में हुए हैं, स्पिनर्स ने इक्यावन विकेट निकाला है। स्पिनर्स ना भाई साहब बहुत ओवर डालते हैं यहाँ। पहली पारी के अंदर स्पिनर्स के तीस विकेट और दूसरी पारी में इक्कीस है। पेसर्स के ट्वेंटी नाइन विकेट्स है, पहली पारी में तेरह, दूसरी पारी में सोलह, राइट आर्म पेसर पच्चीस, लेफ्ट आर्म पेसर चार, ऑफ स्पिनर्स का पंद्रह, लेग स्पिनर्स का तेरह, but left arm orthodox spinner are की ट्वेंटी थ्री विकेट्स है इस वेन्यू के ऊपर। आगे चलते हैं तो पिच की फोटो देख लें हम, जो रिसेंटली मैच हुआ ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का, तब ऐसी पिच दिखी थी है, ग्रास है भाई इस पिच के ऊपर, सीरियसली कहूँ तो मैं। और ये बॉल यहाँ पर अंडर द लाइट स्विंग होगी सेकंड इनिंग्स में। अगर एग्जांपल लो कि <coughs> मैं आपको समझाता हूँ, पहले ग्राफिक्स देख लो। बाउंड डिफरेंस दुबई और शारजाह में इस वर्ल्ड कप के अंदर आठ सेंटीमीटर का है। आठ सेंटीमीटर मतलब इतना ले लो आप, ठीक है। तो शारजाह में बॉल थोड़ी नीचे रहती है, पेस भी इस विकेट में थोड़ा कम रहता है, आउटफील्ड भी यहाँ पे सबसे स्लो है। दुबई की तो थोड़ी ठीक है, इतनी भी नहीं, बट शारजाह की तो एकदम ख़त्म आउटफील्ड है, बॉल ट्रेवल ही नहीं करती है। इस वजह से आपको इस टूर्नामेंट के अंदर चौके छक्के कम दिख रहे हैं। डायमेंशंस भी बहुत बड़े हैं। ये पिच नंबर चार के डायमेंशन है सिक्सटी थ्री फिफ्टी नाइन, सामने तिहत्तर, लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन सत्तर और उनहत्तर मीटर्स है।
और ये बांग्लादेश, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका वाली पिच, ये देख सकते हो पिच नंबर तीन पे ये मैचेस हुए हैं, बांग्लादेश, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका। उसके डायमेंशन सिक्सटी थ्री फिफ्टी सेवन, सामने तिहत्तर। ये बांग्लादेश, स्कॉटलैंड, पाकिस्तान, श्रीलंका वाली पिच, पिच नंबर पाँच, ये देखो आप डायमेंशन उसके, उसका डायमें आई मीन उसके पिचेस है, तीन पिचेस का अभी तक इस्तेमाल हुआ है इन, मैंने ये भी लिख के दे दिया, उसके डायमेंशन ये है। पिच नंबर पाँच ना एकदम बीच में, ऐसा समझ लो आप। ये स्टेडियम का व्यू है। तो मैं जो आपसे कह रहा था, जो ये स्टेडियम है ना, ये अंडर द लाइट्स बॉल यहाँ स्विंग होती है। मतलब क्या है, ये जब मैच वहाँ स्टार्ट होता है ना पहली पारी में, तब बज रहे होते हैं शाम के छः वहाँ, ठीक है, सिक्स पी एम और होता है, अपने आप पे साढ़े सात बज रहे होते हैं। तो हल्की सी लाइट इफेक्ट में आती है, मतलब लाइट तो ऑन हो ही जाती है, बट सेकंड इनिंग्स में क्या होता है, लाइट्स डार्कनेस के अंदर वाइट बॉल और ज़्यादा स्विंग करती है। तो एक दो बॉलर्स है, मरूफा अख्तर फ्रॉम बांग्लादेश इंपॉर्टेंट हो सकती है बॉलिंग सेकंड में, इवन बॉलिंग फर्स्ट में भी आप ट्राई कर सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ बॉलिंग फर्स्ट में एडवांटेज ही मिल जाता है, एक और डेथ में मिल जाता है। और एक है शिनेला हेनरी, ये तो मोस्टली बॉलिंग सेकंड में ही स्पेशल हो सकती है, इवन बॉलिंग फर्स्ट में भी, बॉलिंग फर्स्ट में भी होगी यार, क्योंकि सामने जो ओपनर्स है ना लप्पे मारते हैं, या वो क्या नाम है उसको, दिलारा अख्तर, शाती रानी, आड़े टेढ़े बैट चलाते हैं, तो दोनों प्लेयर्स आपके लिए क्रूशियल हो सकते हैं। तो देखते हैं यार क्या होता है। वेदर फोरकास्ट देख ले एक बारी, वीडियो लंबी नहीं करूँगा यार मैं, वेब सीरीज़ मेरे को नहीं बनानी है, जल्दी ख़त्म करेंगे। चौंतीस डिग्री सेल्सियस, बढ़िया माहौल है एकदम, आगे चलता है। दोनों टीम्स ने तीन मैच खेले हैं, तीनों वेस्ट इंडीज़ जीती है, और वर्ल्ड कप के अंदर ही तीनों मैच खेले गए थे और तीनों वेस्ट इंडीज़ जीती थी वो। दिलारा अख्तर ओपन करती है शाती रानी के साथ, फिर आती शोभना मोस्त्री जो पिछले दो गेम में अच्छा खेली है, निगर सुल्ताना, ताज नहर, शौरना अख्तर, रितु मोनी, फाइमा खातून, रबिया खान, नाहिदा अख्तर, मरूफा अख्तर। हर प्लेयर ने कंट्रीब्यूट किया है शौरना अख्तर को छोड़ के इस टूर्नामेंट के अंदर, और मैंने दोनों मैचेस में इसको बैक किया था। इस गेम में शायद मैं प्रीफर ना करूँ, ये इसका गेम हो सकता है, तो ट्राई करना इस प्लेयर को कुछ टीम्स में। West Indies women, Hayley Matthews open करती है कियाना जोसेफ के साथ जो लेफ्टी हैं, और पिछले गेम में आपने देखा होगा झलकियाँ इनकी, इसके पास ब्रुचुअल पावर है, जो कहते हैं ना एकदम खतरनाक पावर है भाई। इसके बैक फुट के आप पंच देख लो, सामने डाउन द ग्राउंड छक्का मारा था इन्होंने, जो सबसे बड़ी बाउंड्री थी। इसके पास बहुत पावर है। जो स्माइल है ना इसकी, भाई दिखाने की है, बहुत बुरा मारती है। Stafanie Taylor, Deandra Dottin, Shemaine Campbelle keeper है, हेनरी अलिया अलीन, फिर आएंगे यहाँ पे जैदा जेम्स इस मैच में अगर फिट होती है, एफी फ्लेटचर, करिश्मा रहमे, कॉनेल आपको दिख जाएंगी। आगे चलते हैं, ये बांग्लादेश वुमेन्स के टी ट्वेंटी आई स्टैट्स हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए समझाता हूँ, फॉर मुर्शिदा खातून लेते हैं, जिसने forty nine, forty eight matches खेले हैं टी ट्वेंटी आई में, बाईस के एवरेज है, नौ सौ दस रन से एटी एट का स्ट्राइक रेट है। इसी तरह आप ये सारी डेटा को देख सकते हैं। आगे चलते हैं, बॉलिंग नंबर से देख लो आप, जैसे कि इसमें एक बहुत ही गजब की बॉलर है जिसका नाम है रबिया खान, सत्ताईस मैचेस में इकतीस विकेट है, पाँच की इकोनॉमी, अठारह का स्ट्राइक रेट है। सेम लाइक नाहिदा अख्तर, ये भी बड़ी कमाल की बॉलर है, ये फोटो में वही थी नाहिदा अख्तर।
शादी रानी हेड टू हेड नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में छत्तीस रन है, पहले मैच में उनतीस किया बैटिंग फर्स्ट और पिछले गेम में सात किया था चेस करते हुए अगेंस्ट इंग्लैंड। दिलारा अख्तर छः रन है चेस करते हुए, इसका भी सिंपल रोल है दोनों प्लेयर्स का, जाओ पावर प्ले के अंदर लप्पे मारो इधर उधर, बाउंड्री क्लियर कर जाए तो फिर बढ़िया है, वरना फिर आउट होके आ जाओ। शोभना मोस्त्री दो मैचेस में अस्सी रन है, थोड़ा संभल के खेल रही है, वन डाउन पोजीशन है, छत्तीस पहले मैच में किया, दूसरे में चौवालीस किया, तो ठीक ठाक योगदान रहा है इसका। निगर सुल्ताना एट के अंदर दो मैचेस खेल चुकी है, ट्वेंटी नाइन रन है, जीरो कैच दो स्टंपिंग है और कुल मिला के चेस ही किया है इसने, बैटिंग फर्स्ट में कुछ नहीं है, सत्ताईस और दो। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में तैंतीस रन से अठारह बैटिंग फर्स्ट, पंद्रह पे रन आउट, एक कैच चार स्टंपिंग। पिछले गेम में इसने दो कैच और आई मीन एक कैच और दो स्टंपिंग करी थी, अच्छे खासे पॉइंट दिए थे इंग्लैंड के अगेंस्ट। रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है, बहुत अच्छी क्रिकेटर है, बहुत मेहनती है, स्ट्रगलिंग कहानी है इस प्लेयर की। फिर यहाँ पे शौर्ना अख्तर आती है, दो मैचेस के अंदर सात रन, बैटिंग फर्स्ट पाँच, चेस के ऊपर दो, और दोनों मैचेस के अंदर एक ही को डाला था, दोनों में एक्सपेंसिव रही थी। ताज नायर दो मैचेस में सात रन है, कोई खास योगदान नहीं रहा इसका भी, ये भी एग्रेसर है वैसे, रोल इसका ये है कि power I mean mid phase के अंदर अच्छी हिटिंग कर लेती है ये। रितु मोनी का एक मैच में जीरो रन है हेड टू हेड में चेस करते हुए, और बॉलिंग नहीं कराई थी, बट अभी जो बॉलिंग करा रही है ना भाई साहब, कमाल की करा रही है। स्कॉटलैंड के अगेंस्ट तो प्लेयर ऑफ द मैच थी, और इंग्लैंड के अगेंस्ट भी इसने हीदर नाइट को बोल्ड किया था। तो दो मैचेस में चार wicket, up in the confidence, bowling first भी एक मैच में दो, बॉलिंग सेकंड भी एक मैच में दो विकेट है, बैटिंग भी ऊपर आ रही है ये as compare to Fahima Khatun. मेरे हिसाब से खातून डिजर्व करती है एक नंबर ऊपर। तीन मैचेस के अंदर पाँच रन है, दो विकेट है, सिक्स पॉइंट सेवन की इकोनॉमी है, बॉलिंग फर्स्ट किया है तीनों बार, दो विकेट है, दो बार विकेटलेस एंड एक एक तीन नाबाद। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में तीन विकेट, पंद्रह रन है, प्रॉपर इन फॉर्म वाली बॉलर चार ओवर डाल के देती है, एक्सपीरियंस है, डांस स्टेप भी भाई साहब इनके बहुत तगड़े हैं। रबिया खान दो मैचेस में दो विकेट, अंडर नाइनटीन खेल चुकी है, एक्सपीरियंस इसको कैसे बड़े लेवल पर परफॉर्म करते हैं, क्रूशियल प्लेयर है। नाहिद अख्तर का तीन विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट हेड टू हेड के अंदर straight go to pick, venue के ऊपर भी दो में तीन विकेट है। मरूफा अख्तर दो मैचेस में एक विकेट, बॉलिंग फर्स्ट एक मैच में जीरो, ईजिली आउट कर सकती है ये कियाना जोसेफ को, जिस तरह की बॉलर है, और उनके रेडार से बाहर रखने की कोशिश करेंगे, इनका नेचुरल एंगल ही बाहर जाता है उनसे, कियाना जोसेफ से, तो वहाँ उनको फंसा सकती है, और हेली मैथ्यूज को स्टम्प्स प्ले में ला सकती है, तो एक अच्छी पिक हो सकती है। सुल्ताना खातून अवेलेबल मतलब है, बट ग्यारह में नहीं है अवेलेबल आजकल। जनार आलम ने तीन मैच में तीन विकेट निकाले हैं बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, दस ओवर डाला है। मुर्शिदा खातून ने वेन्यू पे बारह बनाया। तो पिछले गेम में हुआ क्या था, मरूफा ने पहला तीसरा पांचवा डाला, नाहिदा ने दूसरा छठवां तेरहवां उन्नीसवां, फाइमा का था चौथा आठवां सोलहवां अठारहवां, रबिया का था सातवां दसवां चौदहवां सत्रहवां, रितु मोनी का नौवां बारहवां पंद्रहवां बीसवां, शौर्ना का ग्यारहवां ओवर था। हर बार ग्यारहवां डालती है, जस्ट ड्रिंक्स ब्रेक खत्म होता है उसके बाद एक और उसको डलवाना ही होता है। West Indies women T twenty I player stats batting wise ये देख सकते हैं आप, और ये इनके बॉलिंग वाइज स्टैट्स हैं, इसमें किसी का माइलस्टोन है नहीं। अगले मैच में होगा ली मैथ्यूज़ का, जो उनका सौवा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच होने वाला है। ये आई थिंक इनका ninety six, ninety seven, ninety eight, ninety ninth match है इनका ये। हेले मैथ्यूज़ दो मैचेस में फोर्टी सेवन रन है, नाइन्टी सिक्स का स्ट्राइक रेट है, दो विकेट है, चार की इकोनॉमी है। बॉलिंग एक ही बार कराई थी इसने, एक ही इनिंग्स में I mean. With the bat forty one and six batting first, venue पे येट टू प्ले है। रिसेंट फॉर्म आठ रन एक विकेट, दस रन जीरो विकेट। इस टूर्नामेंट में कुछ खास नहीं किया है। दो मैचेस में अठारह रन एक wicket is below par performance with the standard Hayley Matthews sets for herself. Taylor दो मैचेस में सिक्सटी नाइन रन है, चार विकेट है, बैटिंग फर्स्ट चालीस उनतीस। बॉलिंग खैर ना के बराबर कराती हैं, कभी कभार आ जाती हैं, बट मुश्किल है कराना, इतने सारे पहले बॉलिंग ऑप्शंस हैं, तो बॉलिंग नंबर्स पे ज़्यादा ध्यान मत देना। चार चौवालीस नाबाद, छः रन जीरो विकेट, अड़तीस रन, अच्छी प्लेयर है ये। क्या ना जोसेफ हेड टू हेड नहीं खेली, वेन्यू नहीं खेली, फॉर्म इकतीस रन, चार रन, छत्तीस रन, लप्पे वाली प्लेयर, एक आध दो ओवर वैल्यू तो है। कैम्बेल का तीन मैच में तेरह रन, सात बैटिंग फर्स्ट, पाँच नाबाद, एक और सौ का स्ट्राइक रेट, एक भी कैच नहीं पकड़ा, बिहाइंड द विकेट ना स्टंपिंग। फॉर्म नीचे आप देख सकते हैं। डॉटिन का तीन मैचेस में छियासठ रन है, सड़सठ आई मीन सात विकेट है, एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट चौंतीस, चौबीस आठ। वेन्यू पे तीन मैच खेला है इसने, जब यहाँ दो हज़ार बीस के आसपास वो मैचेस हुए थे वुमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज, जिसको हम डब्ल्यू आई पी एल के नाम से जानते थे पहले। तीन मैचेस में seventy six run, batting first twenty, chase पे twenty nine, not out twenty seven, एक सौ एक का स्ट्राइक रेट है। अच्छे नंबर्स है, she is a good player of spin, बहुत ही एग्रेसिव प्लेयर है ये। Henry head to head venue नहीं खेली, फॉर्म पिछले गेम में लाजवाब, दो मेडन ओवर आई थिंक डाले थे इन्होंने और क्या स्पेल रहा था। और यहाँ पर भी नाइट गेम है ये and she will be crucial. Ali Alleyne zero wicket, सात रन जीरो विकेट, दो इसने ओवर डेथ में डाले थे और अच्छे खासे ओवर थे बट विकेट नहीं मिले। Chetan Nation head to head venue कुछ नहीं खेला, फॉर्म चार चार एक चौदह। एफी फ्लेटचर ने दो मैचेस खेले हैं, टू में बॉल सेकंड दो विकेट है और छः ओवर्स डाले हैं, फोर पॉइंट सेवन की इकोनॉमी। क्रूशियल पिक है, लास्ट गेम में थ्री फॉर लेके आ रही है। अश्विनी मुनीशर कोई खास योगदान नहीं है, रिसेंट फॉर्म भी इतना खास नहीं रहा है। करिश्मा रामे का एक इंपॉर्टेंट बॉलर है, अभी तक ज़्यादा खास किया नहीं है but she is a very good bowler. ये क्रेफ्टॉन है, जायदा जेम्स, ये भी अच्छी वैल्यू दे सकती है आपको मैच में खेलते हुए। कॉर्नर को लास्ट गेम में ड्रॉप किया गया था, शायद इस मैच में भी ना दिखे। तो अब देखो पिछले गेम में हेनरी ने पहला पांचवा सातवां डाला, सोचो इसका इतना अच्छा स्पेल हुआ तो भी तीन ओवर कराए। प्रॉपर सिर्फ पावर प्ले वाली बॉलर है, उसके बाद इसका कोई काम नहीं है, ऐसा आमतौर पर देखा जाता है। हेनरी का दूसरा चौथा बारहवां अठारहवां, करिश्मा छठवां दसवां चौदहवां बीसवां, मुनीशर का आठवां था, एफी का नौवां ग्यारहवां तेरहवां पंद्रहवां, क्याना का सोलहवां, अलिया अलीन का था सत्रहवां उन्नीसवां, विकेटलेस गई तो भी।
मैचअप्स कोई खास नहीं है। Nigar Sultana versus Dottin, Hayley Matthews ने आठ बॉलों में छः रन दे के दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। एफी ने बत्तीस गेंद में इक्कीस रन दे के दो पारी में एक बार आउट किया है। रितु मोनी वर्सेस एफी एक बॉल जीरो रन, डॉटिन तो खैर कहाँ बॉलिंग करा दी यार। फाइमा वर्सेस हैली दो बॉल जीरो रन। और यहाँ से हैली मैथ्यूज को दिक्कत है नाहिदा अख्तर से। जी हाँ, she is world class bowler, power play में बॉलिंग करने भी आती हैं। आठ गेंद छः रन, दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। जनार आलम ने इतना परेशान नहीं किया, उल्टी वो परेशान हुई है। टेलर वर्सेस नाहिदा, यहाँ पे भी दिक्कत है, सत्रह बॉल बारह रन, दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। जनार आलम वर्सेस डॉटिन पैंतालीस गेंद इक्यावन रन, पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया। तो यही मैचअप्स है। एफी वर्सेस रितु मुनी चार गेंद पाँच रन, एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। और ये शानदार आंकड़े तो आपको याद ही होंगे क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग के दो मैचेस में डिटेल से बताया था इनके बारे में, तो आप पढ़ सकते हो सब। Nigar Sultana the most runs in death phase post T twenty World Cup and third most runs versus spin post T twenty World Cup twenty twenty three. She loves batting first, ये हमेशा देखा गया। रबिया खान बहुत ही बढ़िया डेथ में भी बॉलिंग कर लेती हैं। नाहिदा अख्तर बॉलिंग फर्स्ट में बहुत ही स्पेशल होती हैं, बॉलिंग सेकंड में भी वैसे बैक करूँगा इस विकेट के ऊपर इन कंडीशंस में। हैली मैथ्यूज के बारे में क्या ही चर्चा करें। डॉटिन वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर सबसे बेस्ट स्ट्राइक रेट है डेथ के अंदर 178 का। कैम्बल चेस पे आमतौर पर अच्छा कर रही थी पहले। हेनरी बॉलिंग फर्स्ट में लास्ट गेम में अच्छा किया, बट ये बॉलिंग सेकंड में और क्रूशियल स्पेल डालती है, ऐसा देखा गया है। और अट्ठाईस परसेंट जी एस टी फ्री, तीस परसेंट टी डी एस फ्री देखने को मिलता है विजनल के ऊपर। साइन अप कर सकते हो, रेफर कोड Stats Guruji है। अगर आपको लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट करना है भाई साहब, बहुत अच्छे प्राइजेस है। अगर आपको मैं लीडर बोर्ड बताऊँ तो भैया लीडर बोर्ड ये है, आपको देखना हो तो इतनी सारी भाई साहब पीपीटी होती है, माता फोड़ी का काम है सही बताऊँ तो मैं। कहाँ गई यार, भाई ने लगाई तो थी अपने गुरु ने। एंड में ये रही देखो, एंड में चलते हैं। ये one crore investment leader board for women's T twenty I World Cup, जिसमें भाई साहब अच्छे खासे प्राइजेस हैं। नवरात्रि डिपॉजिट ऑफर भी चल रहा है, तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं वहाँ जाके, ठीक है। अब back to the PPT, resume the slide show and अरे मेरे भाई ये नहीं, दूसरा पीपीटी होता रहता है, कोई नहीं। हैली मैथ्यूज कॉमन कैप्टन होंगी along with the Nigar Sultana for me, keeping से अच्छी वैल्यू देती हैं। अलग थोड़ा सा जाना है तो क्याना जोसेफ आपको अच्छी वैल्यू दे सकती है, एक आध दो ओवर प्लस बैटिंग में ऊपर आके लप्पे मारना। रितु मोनी जिस फॉर्म में भाई काबिल तारीफ परफॉर्मेंस रहा है। हेनरी फाइमा खातून को आप रोटेट कर सकते हैं। मोस्टली अगर आप फैंटेसी में नए हो तो मैं आपको रिपीट करूंगा, बैटर्स मत भरना है इस गेम में। शारजाह में मैच है, स्पिनर्स गेम में आते हैं, ऑलराउंडर्स गेम में आते हैं, सिंपल सी बात है जो आपको भी पता है, मैं क्या बताऊँ। जो नए लड़के हैं बस उनको कह रहा हूँ मैं, जो ओल्ड है तो भाई साहब वो तो लीजेंड है हमारे भाई, ठीक है। तो निगर सुल्ताना कीपिंग में सबसे बेस्ट है। कैम्बल को भी आप प्रीफर कर सकते हैं चाहिए तो। बैटर सेक्शन में मैं आऊँगा ही नहीं, सबसे लास्ट में आऊँगा, ऑलराउंडर में आइए। हैली मैथ्यूज, डॉटिन, रितु मोनी, हेनरी और फिर यहाँ से फाइमा खातून, ये तो मस्ट पिक है पांचों, बट इसमें दो हिडन प्लेयर्स हैं। शौर्य अख्तर, इसका दिन रहा अच्छी खासी वैल्यू देखी जा सकती है आपको विद द बैट. एक तो लेट बॉलिंग कराने आती है ग्यारह ओवर के आसपास, ठीक है, तो उस फेस के अंदर Shorna Akter can be very lethal in grand league mini GL. Small league में तो खैर वैल्यू नहीं बनेगी, आठ परसेंट जनता लेके आएगी इनको। बॉलिंग में देखो नाइदा को ले लो, <clears throat> रबिया को ले लो, दो प्लेयर्स मस्ट पिक है, एफी फ्लेटचर भी मस्ट पिक है। अब करिश्मा रहमत को भी आप नहीं छोड़ सकते, जिस तरह की बॉलर है, फ्लाइट देती है, इसको भी, भी ले लेता हूँ। तो मेरे प्लेयर्स तो यहीं पूरे हो गए, जिसमें मरूफ अख्तर के लिए जगह नहीं बन पाई, नहीं बन पाई जगह यहाँ अली अलीन के लिए, जो ग्रैंड लीग में अच्छी पिक हो सकती है, दो डेथ में डालती है ये। अब देखो यहाँ से मैं किसको लूँगा, यहाँ पे भी लफड़ा भैया, क्या ना जोसेफ को छोड़ दिया तो हालत ख़राब, एक दो ओवर डालती हैं उसमें विकेट मिल गए तो लफड़े हैं। Taylor with the bat spin के अगेंस्ट अच्छा खेलती है, तो आपको कहीं ना कहीं कुछ तो एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं मोस्टली टेलर के साथ ही जाना प्रीफर करूँगा वैसे, बट अभी के लिए मैं क्याना के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि एक ओ ओवर भी बहुत क्रूशल है इन गेम्स में। टेलर में लास्ट में देखूँगा कहीं जगह बन रही है तो ले लूँगा, वरना फिर देखना पड़ेगा यहाँ से करिश्मा वगैरह को निकाल के, या फिर किसी डॉटिन को निकालना पड़ सकता है फॉर स्टेफनी टेलर। देखते हैं क्या होता है अभी के लिए फिर टीम में, या फिर मैं कहना कोई निकाल दूंगा स्टेफनी टेलर के लिए अगर मेरे को एक्सपीरियंस के साथ जाना है, क्योंकि कहना कि विद द बैट गारंटी नहीं है, बट टेलर को फिलहाल मैं ले लेता हूँ। और कैप्टनसी में मेरे पास सबसे बड़ी ऑप्शन है इस गेम में एली मैथ्यूज़, और वाइस कैप्टनसी में जनता जा रही है रितु मोनी के साथ। आप जा सकते हैं निगर सुल्ताना के साथ जो कीपिंग से वैल्यू देगी, या फिर आप जाइए इस गेम में नाहिदा अख्तर के साथ जो वर्ल्ड क्लास स्पिनर है। ये दो तीन नाम है जिनको आप रोटेट कर सकते हैं as a captain vice captain. Henry थोड़ी सी रिस्की है, फाइमा खातून वैल्यूबल एसेट हो सकती है as a vice captain over Ritu Moni, ठीक है। अभी के लिए मैं निगर को कर देता हूँ, टीम बन गई है, देखते रहिए Stats Guruji. मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर शाम के सात बजे विद द पिच रिपोर्ट जो मेरे पास डेटा होगी। And enjoy this match and see soon.